दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम aaj ki baat के साथ मैं urmilesh. Uttar Pradesh विधानसभा के चुनाव में चौथे चरण का मतदान आज संपन्न हो गया और ये जो चौथा चरण था दोस्तों, नौ जिलों में उनसठ सीटों का, ये बहुत महत्वपूर्ण ये क्षेत्र है, क्योंकि इस अवध के इलाके को, और जिसमें एक बांदा की सीट भी है जो बुंदेलखंड हल्का में आता है, तो इन जिलों में जो मतदान हुआ है नौ जिलों में, आमतौर पे माना जा रहा था कि इससे सत्ताधारी जो भारतीय जनता पार्टी है उसका इलाका शुरू हो जाएगा, और इसलिए माना जा रहा था कि 2017 में इस इलाके में भारतीय जनता पार्टी ने बहुत शानदार जीत अर्जित की थी, बल्कि यूं कहा जाए कि बेमिसाल जीत अर्जित की थी। 2017 से पहले उसने कभी इस तरह की जीत नहीं दर्ज की। वैसे भी पूरे Uttar Pradesh में ऐसी जीत कभी उसको नहीं मिली थी जैसी 2017 में मिली थी। लेकिन तीसरे चरण के मतदान के बाद जो मानकर बहुत सारे लोग चल रहे थे, खासकर टेलीविज़न चैनलों में, यहाँ तक कि यूट्यूब चैनलों पर भी और अखबारों में अपनी एनालिसिस देने वाले लोग, कि तीसरे चरण से एक ऐसी यात्रा शुरू होगी दिग्विजय की, जो दिग्विजय यात्रा भारतीय जनता पार्टी की होगी। लेकिन तीसरे चरण में वो दिग्विजय यात्रा बहुत कंफ्यूज्ड, बहुत ही एक एक संशय के बादल उस पर सवाल खड़े होने लगे कि आखिर वाकई कोई दिग्विजय यात्रा भारतीय जनता पार्टी की है या नहीं है। और माना गया कि तीसरा चरण भी भारतीय जनता पार्टी के लिए उसकी आशा के अनुरूप नहीं हुआ। तो क्या चौथा चरण हो जाएगा? क्योंकि चौथे चरण पर बहुत आसरा था, बहुत भरोसा था, क्योंकि अवध का ये इलाका है जहां पर उसको लगता था कि इस इलाके में जो उसका अपना वोट बैंक है, उस वो वोट बैंक अभी तक इंटैक्ट है। आज क्या हुआ? अब आपको मैं चौथे चरण के कुछ उन जिलों का नाम बताता हूं जहां पर भारतीय जनता पार्टी की स्थिति 2017 में बहुत शानदार थी। पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, हरदोई, उन्नाव, Lucknow, रायबरेली, बांदा और फतेहपुर। इन जिलों में जो मतदान हुआ है आज, आपको बताएं कि किसी भी जिले से जो अभी तक जो मुझे रिपोर्ट मिली है, कहीं भी भारतीय जनता पार्टी के जो लोग हैं वो दावा ये नहीं कर सकते कि उनको 2017 के आसपास भी कहीं सफलता मिलती नजर आई। मतदाताओं के बीच में घूमने वाले जो रिपोर्टर्स हैं, मैंने उनसे भी बात की, मैंने कार्यकर्ताओं से भी बात की, अलग-अलग पार्टियों के, मैंने टीचर्स, एडवोकेट्स, सोशल एक्टिविस्ट, हर तरह के लोगों से इन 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 नौ जिलों में कम से कम मैंने पांच जिलों में फ़ोन करके लोगों की राय ली।
जितने रिपोर्टर्स गए हैं, जो मेरे परिचित हैं, मित्र हैं, उनसे भी उनका अनुभव पूछा। और आपको मैं बताऊं उनका निचोड़ क्या है। निचोड़ यह है कि भारतीय जनता पार्टी को जिन समूहों ने 2017 में वोट दिया उसमें काफ़ी बड़ा इरोजन है, यानी वो घटी है संख्या। मैंने उदाहरण के तौर पे मैं आपको बताऊं, आमतौर पे माना जाता है कि गैर यादव ओबीसी कम्युनिटी में भारतीय जनता पार्टी को गैर यादव ओबीसी में जो वोट मिले थे उसी वोट की बल पर उसको इतना बड़ा बहुमत मिला था Uttar Pradesh में। लेकिन इस चुनाव में, इस मतदान के दौरान आमतौर पे माना जा रहा था कि तीसरे चरण के बाद, तीसरे चरण में भारतीय जनता पार्टी को आशा के अनुरूप मतदान उसको अपने पक्ष में होता नजर नहीं आया। ऐसा एक इंप्रेशन है, ऐसा ऑब्जर्वेशन बहुत सारे कमेंटेटर्स का है, रिपोर्टर्स का है और वहाँ के लोगों का भी है। लेकिन चौथे चरण से वो मानकर चल रहे थे कि अवध में दिग्विजय की यात्रा शुरू हो जाएगी। लेकिन दोस्तों, आज भी भारतीय जनता पार्टी में उतनी एक, एक जो दिग्विजय के प्रति जो एक, एक, एक रहता है कि हम बिल्कुल जीत रहे हैं, हम बहुत अच्छी स्थिति में आ गए हैं, उसकी वजह क्या है? ये नहीं आशा है। आशा इसलिए नहीं है दोस्तों कि नॉन यादव ओबीसी जो कम्युनिटी Uttar Pradesh के इन हलकों में है उसमें बहुत बड़ा समूह ऐसा है जो bjp को वोट किया था पिछली बार, वो इस बार नहीं कर रहा है। जैसे रिपोर्टर्स ने साफ-साफ गांव में जाकर जब पूछा कि भाई पासी समुदाय के लोगों से, पासी इस क्षेत्र में, इस नौ जिलों में पासी समुदाय के लोग काफ़ी हैं, उत्पीड़ित समाज है, बहुत ही पिछड़े लोग हैं, किसान किसानी करते हैं, इसके अलावा और भी तरह तरह के धंधे करते हैं। इन लोगों का बड़ा हिस्सा bjp का साथ देता आ रहा है और 2017 में तो जमकर इसने दिया था। लेकिन पासी समुदाय में देखा गया कि इस बार वो सायकिल पर चढ़ रहे हैं, हर जगह सायकिल की बात हो रही है। तो ये जो इरोजन है ओबीसी कम्युनिटी में, वो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी के पिछले पांच सालों की सरकार के दौरान जो नीतिगत फैसले कुछ किए गए उसका एक रिफ्लेक्शन है, उसका प्रभाव उस पर पड़ता नजर आ रहा है। इसी तरह से हमने तीसरे फेज में देखा कि शाक्य समुदाय जो कहीं कुशवाहा, कहीं सैनी के रूप में, कश्यप के रूप में जिसको चिन्हित किया जाता है, संबोधित किया जाता है, उसमें भारी इरोजन था। यहां तक कि पटेल समुदाय, उसमें भी इरोजन देखा गया, खासकर जो केशव देव वर्मा, जिनकी पार्टी महान दल है और महान दल इस समय samajwadi party आरएलडी गठबंधन का उसी तरह हिस्सा है जैसे अपना दल कमेरावादी और जो राजभर साहब की पार्टी है, ओम प्रकाश राजभर जी की, वो जिस तरह से इसका कॉन्स्टिट्यूएंट है। तो महान दल के कारण तीसरे फ़ेज़ के जो मतदान मतदान जो केंद्र थे, जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज थी, उसमें भी देखा गया कि एक बड़ा डिवीज़न हुआ है जो पिछली बार 2017 के चुनाव में जो समुदाय इन ब्लॉक जिसने वोट दिया था भारतीय जनता पार्टी को, इस बार वो पूरी तरह बंट गया। तो पासी समुदाय के साथ भी चौथे चरण में ऐसा ही हुआ है और माना यह जाता है कि इस इलाके में उनके वोट बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। तो दोस्तों, इसका क्या मतलब है? मैं इन तथ्यों को केवल इसलिए रखा कि मैं चौथे चरण के बाद समूचे Uttar Pradesh के बारे में आपको एक अपनी ओपिनियन दे सकूँ। अब तक मैं दूसरों द्वारा मुहैया कराए गए तथ्यों की रोशनी में और जिन लोगों से मैंने बातचीत की वो क्रेडिबल लोग हैं, वो बहुत भरोसेमंद लोग हैं, जिनके पास प्रोफेशनलिज्म भी है, जिन पत्रकारों से मैंने बात की, रिपोर्टरों से बात की और प्लस जिन एक्टिविस्ट से बात की, जिन आम लोगों से बात की, उनको मैं वर्षों वर्ष से जा, जानता हूँ और उन क्षेत्रों में जाते हुए मेरा उनसे संपर्क रहा है। कभी अतीत में जब मैं इलेक्शन रिपोर्टिंग में गया या दूसरे और किसी काम से गया तो उनसे मेरा एक नाता रहा है, तो उन पर मैं भरोसा कर सकता हूँ। तो दोस्तों, अब मैं आपके सामने अपनी व्याख्या पेश करने जा रहा हूँ और वो ये है कि ये जो सिनारियो बनता नजर आ रहा है, इसमें तीन चार बहुत महत्वपूर्ण बात है। इसमें एक सबसे बड़ी महत्वपूर्ण बात है कि हिन्दुत्व और मोदित्व, हिन्दुत्व और मोदित्व, ये दोनों का कोई असर इस चुनाव पर वैसा नहीं पड़ता नजर आ रहा है जैसा हमने 2017 में देखा, जैसा हमने 2019 में देखा, जैसा हमने 2014 में देखा। तो ये चुनाव Uttar Pradesh में हिन्दुत्व और मोदित्व, यानी मोदीवाद और हिंदूवाद, इन दोनों के असर से उस तरह आक्रांत नहीं है, उस तरह से प्रभावित नहीं है जिस तरह पीछे के चुनाव रहे हैं पिछले तीन। तो ये भारतीय जनता पार्टी के लिए एक कोई अच्छी बात नहीं है, उसके लिए ये निराशाजनक बात है। उसने न जाने कितने ऐसे इश्यूज उठाए, ऐसे मुद्दे उठाए जिससे कि एक हिंदुत्वीकरण पूरे माहौल का कर दिया जाए। कभी आपने देखा होगा कि उन्होंने हिजाब का इशू, कर्नाटक में ऐसा लगा कि हिजाब का इशू ही उठाया गया था ताकि Uttar Pradesh के इलाकों में प्रभावित किया जा सके। आप सब जानते हैं, हम सब जानते हैं कि Uttar Pradesh में मुस्लिम आबादी काफ़ी महत्वपूर्ण है और वो भारतीय जनता पार्टी के बिल्कुल विरुद्ध है। तो एक ये, लेकिन आप देखना, आपने देखा होगा कि हिजाब का मुद्दा Uttar Pradesh में जिन लोगों ने कोशिश की कि ये मुद्दा बने, वो बह गया, कहीं टिका नहीं। इसके बाद 2008 का जो बम विस्फोट हुआ था, जो सीरियल बम कांड हुआ था अहमदाबाद में, उसमें जब सजा मिली, कोर्ट से मिली, कोर्ट ने अपनी प्रक्रिया पूरी की, तो उसको अभी हाल में मिली है, उसको पूरे Uttar Pradesh में प्रचारित किया गया कि आजमगढ़ के लोग, और आजमगढ़ के लोग, उसमें भी जोड़ दिया गया कि ये साइकिल पर बैठे लोग, ये सायकिल के जरिए विस्फोट कराया गया। तो सायकिल को आतंकवादी एक उपकरण के रूप में मानो पेश कर दिया गया। और ये बातें किन किन लोगों ने कही? भारत के सर्वोच्च पद पर बैठे लोगों ने कही, वहां के मुख्यमंत्री ने कही, मंत्रियों ने कही, पार्टी के नेताओं ने कही, भारतीय जनता पार्टी के, लेकिन उसका भी कोई असर नहीं पड़ा। असर नहीं पड़ा क्या? लोगों ने सायकिल को गरीबों की सवारी के रूप में पेश करना शुरू कर दिया, और जो सच है तो इससे सायकिल को और ताकत मिल गई। वो एक तरह से उल्टा पड़ गया पूरा का पूरा जो एक जुमला गढ़ा गया था कि सायकिल को बदनाम किया जा सके। दरअसल सायकिल को, सायकिल चुनाव चिन्ह वाली पार्टी पर अटैक करने के लिए मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी को दूसरे मुद्दे खोजने चाहिए थे, लेकिन उन्होंने मुद्दा ये खोज लिया। तो इसका मतलब यह है कि इस चुनाव में हिंदुत्ववाद, क्योंकि मंदिर का कोई मुद्दा है नहीं, मंदिर तो अब, अब, अब बन रहा है कोर्ट के आदेश पर, और, और प्रधानमंत्री मोदी इतनी सारी एड्रेस कर रहे हैं रैलियां, लेकिन उनकी रैलियों में भीड़ नहीं जा रही है। अब आप सहारनपुर की रैली की उनकी तस्वीरों को आप देखें, जहां भी आप देखें रैलियों में भीड़ नहीं है। ये आकर्षण जो है कहीं ना कहीं कम हो रहा है। और दोस्तों, हम जब आपसे बात कर रहे हैं उसके कुछ ही घंटे पहले Lucknow में चुनाव संपन्न हुआ है और उसके ठीक बगल में बाराबंकी है, प्रधानमंत्री जी वहां गए, फिर कौशाम्बी गए। अब यह भी इलेक्शन कमीशन की माया है कि जहां पर मतदान हो रहा है उसके ठीक बगल में प्रोपेगेंडा चल रहा है, उसके ठीक बगल में प्रचार चल रहा है पार्टियों का, और उन पार्टियों के प्रचार को बाकायदा टेलीकास्ट किया जा रहा है और सत्ताधारी दल के टॉप लीडर्स का एक एक भाषण लाइव, लाइव टेलीकास्ट होता है दूरदर्शन टेलीविजन पर और तमाम प्राइवेट चैनलों पर। लेकिन चुनाव आयोग ने अभी तक उसका कोई प्रबंधन नहीं किया कि कैसे उसको टेलीकास्ट होने से या तो रोका जाए या कम से कम मतदान वाले क्षेत्रों में उसको न प्रदर्शित किया जाए। इसके बारे में कोई उनके पास औजार नहीं है, कोई उनके पास तौर तरीका नहीं है, लेकिन ये हो रहा है। और दूसरा जो पहलू दोस्तों मैं आपको बताना चाहता था कि आमतौर पे माना जाता था कि नॉन यादव ओबीसी वो bjp के साथ चला जाता है और इसलिए सायकिल हार जाती है, samajwadi party हार जाती है, विपक्ष का कोई भी गठबंधन हार जा-, हार जाता है। लेकिन इस चुनाव में वो नहीं हुआ। ओबीसी में बड़ा सेक्शन एक ऐसा है जो जाति जनगणना न कराए जाने की वजह से, आरक्षण के नियमों में काफी हद तक उसको कमजोर करने की वजह से, लेटरल एंट्री के, अ, डिसीजन जो, जो सरकार ने केंद्र के किया और तो राज्य में भी करने की बात चल रही है Uttar Pradesh में, इसकी वजह से ई का जो रिजर्वेशन हुआ उसकी वजह से, इन तमाम कारणों से ओबीसी में एक एकजुटता हुई है। ये मैं नहीं कहूँगा कि ये 100 परसेंट है, 80 परसेंट है, 90 परसेंट है, लेकिन पहले से ज़्यादा हुई है। और माफ़ कीजिएगा इसके लिए मैं नहीं मानता कि samajwadi party ने या किसी नेता ने इसके लिए एफर्ट किया, ये जनता ने, समूहों ने, समाज ने किया और इससे एक एकजुटता बनी है। तो ये दो पहलू मैंने आपको गिनाए। और तीसरा पहलू कि मुस्लिम कम्युनिटी के वोटों को डिवाइड करने के लिए बहुत सारे Uttar Pradesh से बाहर की बहुत सारी राजनीतिक पार्टियां, राजनीतिक समूह Uttar Pradesh के मैदान में उतर पड़े थे, लेकिन उनका भी कोई प्रभाव नहीं पड़ता नजर आया है। तो ये बड़ी महत्वपूर्ण बात है। और शायद इसीलिए अभी हाल में मैंने देखा कि गृह मंत्री जी ने बीएसपी की तारीफ की, बीएसपी के नेता मायावती जी की प्रशंसा की कि वो रिलेवेंट हो गई हैं Uttar Pradesh के चुनाव में, इस बार भी वो इररिलेवेंट अभी नहीं हुई हैं, उनको भी वोट मिल रहा है, ऐसी बात कही। मायावती जी ने उनके जवाब में आज कह दिया, मतदान केंद्र पर जब पत्रकारों ने पूछा कि आ, उनकी प्रशंसा की कि ये उनकी महानता है कि वो मान रहे हैं कि हम हमें अच्छा वोट मिल रहा है, ये बात उन्होंने कह दी। तो दोस्तों ये सब सारी चीज़ें हो रही हैं, लेकिन इस बीच हम आपको बताएं कि आज एक और खबर अभी अभी आई है, वो ये है कि महाराष्ट्र के कैबिनेट मंत्री और एनसीपी के बड़े नेता जो अब तक भारतीय जनता पार्टी पर लगातार गठबंधन, जो वहां सत्ताधारी गठबंधन है शिवसेना, congress और एनसीपी का, उसके प्रवक्ता के तौर पे बोला करते थे टेलीविजन पर Nawab Malik. Nawab Malik को ईडी ने, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने उन्होंने गिरफ्तार कर लिया। और गिरफ्तार उन पर किया है किस चीज़ के लिए? उन पर आरोप लगा है कि वो मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपी हैं और ये ऐन मौके पर गिरफ्तार किया गया जब चुनाव का चौथा चरण Uttar Pradesh में चल रहा था। दोस्तों हम सब जानते हैं कि मुस्लिम कम्युनिटी के बहुत सारे बड़े नेता जिनकी पॉपुलैरिटी अपने समाज में है, यहाँ तक कि दूसरे समाजों में भी है, उनको पहले भी कई बार गिरफ्तार किया गया है। Uttar Pradesh के नेता रामपुर के, हम सब जानते हैं आजम खां गिरफ्तार हैं, उनको तो इतनी केसेज में उनको डाल दिया गया है कि जल्दी छुट्टी ही नहीं मिलती, जमानत नहीं मिलती। अब ये अलग बात है कि जो हत्या और बलात्कार के मामलों में सजा याफ्ता राम रहीम है, उनको पंजाब के चुनाव से ऐन पहले फरलो पर छोड़ दिया गया और अब उनको जेड प्लस कैटेगरी का सिक्योरिटी। मैं नहीं समझता कि भारत के इतिहास में ऐसा कभी हुआ होगा कि एक सजा याफ्ता कैदी जो जेल से फरलो जिसको मिली और जो हत्या और बलात्कार जैसे मामलों का अभियुक्त, अरे सजा याफ्ता कैदी है, ये सब चीजें भी चल रही हैं, चौथी या पांचवी केस जो भी हो। तो ये ये अब हमने इस बारे में मुंबई के एक बहुत देश के जाने माने पत्रकार मुंबई में जो काम करते हैं, रहे हैं लंबे समय तक, फिर वो लंदन में भी काम किए हैं, उन्होंने बीबीसी में काम किया है। हमने अनुराग चतुर्वेदी से बात की। अनुराग जी, मैं आपसे ये समझना चाहता हूँ कि Uttar Pradesh के बहुत सारे पत्रकार या यहाँ के लोग, आम लोगों में भी आज चर्चा थी कि क्या Nawab Malik जैसे मुखर मुस्लिम नेता जो कैबिनेट मंत्री हैं महाराष्ट्र की सरकार में और भारतीय जनता पार्टी के धुर विरोधी हैं, खुलकर बोलते रहे हैं, क्या उनकी गिरफ्तारी का Uttar Pradesh के ऑनगोइंग इलेक्शंस के बीच में कोई कनेक्शन है, कोई संबंध आप देखते हैं, क्या मामला है?
महाराष्ट्र के अति लोकप्रिय नेता Nawab Malik की जो गिरफ्तारी आज सवेरे इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने की है, उसका मैं सीधा का सीधा जुड़ाव Uttar Pradesh के चुनाव में देख रहा हूँ, क्योंकि Uttar Pradesh के चुनाव में जिस तरीके से सत्तारूढ़ दल भारतीय जनता पार्टी को एक चुनौती का सामना करना पड़ रहा है, उसको देखते हुए उसको लगता है कि जिस तरीके से उन्होंने दाऊद को जोड़ा है, अपराधी को जोड़ा है, तो ये उनको एक वोटों की खेती में थोड़ी मदद करेगी और उनका जो घटता हुआ आत्मविश्वास है उसको वो फिर से जगाने की कोशिश करेगी। क्योंकि Nawab Malik जो हैं, उन्होंने वो उत्तर भारत के काफ़ी लोकप्रिय नेता हैं, उनकी पार्टी का एक उम्मीदवार चुनाव भी लड़ रहा है और वो महाराष्ट्र और Uttar Pradesh के एक तरीके से सेतु हैं। उनका जो निर्वाचन क्षेत्र कुर्ला है, उसमें कई उत्तर भारतीय रहते हैं और क्योंकि वो अल्पसंख्यक समुदाय से हैं, इसलिए उनको अपराधियों से जोड़ना, उनको क्योंकि वे मुस्लिम हैं इसलिए दाऊद से जोड़ना एक आसान और एक बहुत ही सरल तरीका है जिससे कि आरोप तत्काल उन पे चिपकाए जा सकते हैं।
अनुराग जी, बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों, हम आज चौथे चरण के बाद Uttar Pradesh के इलेक्शन का क्या परिदृश्य रहा है, इस पर आपसे हमने आज चर्चा की। हम इसी तरह की चर्चा आगे भी करते रहेंगे। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।